Good morning class six हम चैप्टर नंबर फोर पढ़ रहे हैं साइंस का शॉर्टिंग मटेरियल इनटू ग्रुप्स ठीक है? उसमें आज हमारा टॉपिक है बेसिस ऑफ़ क्लासिफिकेशन ठीक है? जिस किसी भी मटेरियल की हम क्लासिफिकेशन करते हैं तो उसके बेसिस क्या हैं, उसके आधारभूत क्या होते हैं? तो सबसे पहले समझने वाली बात यह है कि कोई भी मटेरियल होता है ना, उसको क्लासीफाई करने के लिए हम उनकी प्रॉपर्टीज़ देखते हैं, ठीक है? प्रॉपर्टीज़ मतलब गुण। जो प्रॉपर्टीज़ होती है मटेरियल की, वो हमें बताती है कि हाउ टू यूज़ कि उस मटेरियल को हमें किस तरह से यूज़ करना है, ठीक है? सम सिंपल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिनके बेसिस पे हम किसी भी मटेरियल को क्लासीफाई कर सकते हैं। जैसे कि नंबर वन है लस्टर। लस्टर का मतलब होता है चमकीलापन, ठीक है? Lustre is a shine of a material, ठीक है? कोई भी आपके पास मटेरियल है, कोई भी आपके आसपास कुछ भी मटेरियल है तो उसकी चमक देख के हम उसकी प्रॉपर्टीज़ गुण बता सकते हैं कि कौन सा मटेरियल में लस्टर प्रॉपर्टी है, ठीक है? You might have notice that some material shine but some do not shine कि हमने देखा है कि हमारे आसपास जो भी ऑब्जेक्ट्स होते हैं, उसमें कुछ ऑब्जेक्ट्स में चमक होती है और कुछ में नहीं होती। जैसे कि all metal in pure state are shine कि जो भी मेटल्स होती हैं, जो कि अपने प्योर प्योर स्टेट में होती हैं, वो हमेशा चमकती रहती हैं। जैसे कि सिल्वर ठीक है? आपको ये स्पून दिख दे रखे हैं फॉक स्पून नाइफ दे रखा है तो ये क्या है? सिल्वर है तो ये शाइनी होते हैं। साइकिल का हैंडल्स ठीक है? शाइनी प्रॉपर्टी गोल्डन ज्वेलरीज होती है, वो भी शाइन करती हैं। तो जितने भी प्योर मेटल्स प्योर स्टेट में होती है ना मेटल्स वो हमेशा शाइन करती हैं, ठीक है? और उनको हम पोसेस्ड लस्टर बोलते हैं, ठीक है? वाइल सम मटेरियल लाइक जैसे हमारे पास ये पेपर है, ये लकड़ी है, ठीक है? They do not have lustre उनके पास अपनी चमक नहीं होती, ठीक है? तो ये भी एक प्रॉपर्टी है कि कुछ ऑब्जेक्ट्स के पास चमक होती है, चमकीलापन होता है, कुछ के पास नहीं होती। तो इसके बेसिस पे हम उनको क्लासीफाई कर सकते हैं। The material which has special shine on them are said to be lustrous ठीक है? जिन पे पास स्पेशल शाइन होती है, जैसे कि गोल्ड की ज्वेलरी हो गई सिल्वर हो गया तो उनको हम लस्ट्रस बोलेंगे and those which lack lustre are called dull और जिनके पास शाइन नहीं है, जैसे ये लकड़ी का टुकड़ा है, जैसे ये पेपर है, इनके पास शाइन नहीं है तो उनको हम क्या बोलेंगे? डल मतलब फीका है ये, ठीक है? जैसे कि हम देखते हैं कि वुडन फ्रेम जो होती हैं, वो क्या होती है? वुडन फ्रेम और न्यूज़पेपर जो होते हैं, जो कागज़ है, लकड़ी है, वो क्या है? डल इन नेचर है, ठीक है? जो गोल्ड ज्वेलरी है, साइकिल के हैंडल है, सिल्वर ज्वेलरी है या सिल्वर के हमारे पास यूटेंसिल्स बर्तन हैं, वो क्या होते हैं? शाइनी होती हैं, ठीक है? ये भी एक गुण है हमारे मटेरियल्स को क्लासीफाई करने के लिए। दूसरा हम बात करते हैं, जैसे कि graphite and iodine are the two non metals ये नॉन मेटल्स में आते हैं ग्रेफाइट जो पेंसिल का सिक्का होता है आगे, और आयोडीन जो होते हैं, वो भी शाइनी प्रॉपर्टीज़ होती हैं उनकी, ठीक है? नेक्स्ट सेकंड देखते हैं हम। सेकंड प्रॉपर्टीज़ क्या है? फ़िज़िकल स्टेट किसी भी चीज़ की फ़िज़िकल स्टेट मतलब वो किस तरह से दिख रही है। Material can be classified on the basis of their state. All substances are made up of matter. ठीक है, मैटर मतलब किसी पदार्थ से बने होते हैं सभी substance. Anything that has mass and occupies, कोई भी चीज़ है जिसके पास मास है, मतलब जिसको हम जहाँ पे भी रखे वो स्पेस ऑक्यूपाई करेगी और उसके पास मास होगा, अपना द्रव्यमान होगा, तो उसको हम क्या बोलेंगे? मैटर बोलेंगे। ठीक है, matter can be classified on three state. तीन स्टेट में उनको वर्गीकृत किया जाता है, सॉलिड, लिक्विड और गैस में। ठीक है, यहाँ पे एक टेबल दे रखा है, इसमें हमें देखेंगे कि सॉलिड क्या होता है, लिक्विड क्या होता है और गैस क्या होता है। सॉलिड क्या होता है? सॉलिड में डेफिनेट शेप एंड वॉल्यूम होता है। ठीक है, किसी भी चीज की एक डेफिनेट, एक स्थायी शेप होती है और वॉल्यूम होता है। और सॉलिड जो होता है can not be compressed. Solid को हम कभी भी कंप्रेस नहीं कर सकते, दबा नहीं सकते उसको। और पार्टिकल्स आर क्लोजली पैक्ड, और जो भी पार्टिकल्स होते हैं, जैसे वुड के पार्टिकल्स हैं, वो बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं, बहुत ही टाइट टाइट होते हैं। जैसे कि ये टेबल है फॉर एग्जांपल, आइस है, तो ये किन, किस फॉर्म में है? सॉलिड फॉर्म में है। ठीक है, लिक्विड की बात करें तो definite volume but not definite shape. Liquid का जैसे गिलास में डाल दो लिक्विड को तो वो गिलास की शेप ले लेगा, बॉटल में डाल लो लिक्विड को, पानी जैसे पानी को डाल दो, दूध को डाल दो, तो वो बॉटल की शेप ले लेगा। तो उसका डेफिनेट शेप नहीं होती पर डेफिनेट वॉल्यूम होता है। ठीक है, they take the shape of container in which they are store. किसी भी चीज में हम लिक्विड को डालेंगे वो उसकी क्या ले लेगा? शेप ले लेगा। ठीक है, can be compressed to the small extent, और उसको लिक्विड को हम कंप्रेस्ड कर सकते हैं, मतलब थोड़ी इसमें ही कर सकते हैं, स्मॉल एक्सटेंट में, बहुत ज्यादा कंप्रेस नहीं कर सकते। लिक्विड को हम स्मॉल एक्सटेंट में ही कंप्रेस कर सकते हैं। Particles are not as closely packed as in solid. जिस तरह से सॉलिड्स में बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं पार्टिकल्स उसके, पर लिक्विड में बहुत ज्यादा क्लोजली नहीं होते। क्लोज तो होते हैं पर बहुत ज्यादा क्लोज नहीं होते जैसे कि सॉलिड में होते हैं। ठीक है, ये तो है, ये थी हमारी लिक्विड स्टेट। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं गैसियस स्टेट। गैसियस में क्या होता है? जो गैस होती है उसकी ना तो डेफिनेट शेप होती है और ना ही वॉल्यूम होता है, not definite shape and volume. ठीक है, उसकी ना तो शेप होती है, गैस को हम, गैस तो कहीं भी होती है, ठीक है, उसकी कोई शेप नहीं होती और उसका वॉल्यूम भी नहीं होता। हाईली कंप्रेसिबल होती है। ठीक है, उसको गैस को हम जितना भी कंप्रेस कर सकें वो हम कर सकते हैं। जैसे कि एलपीजी सिलेंडर में आपने देखा, देखा होगा कि गैस उसमें किस कंप्रेस की जाती है। ठीक है, और नेक्स्ट है particles are loosely packed. Gas in the gas state जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ही लूजली पैक्ड होते हैं। ठीक है, क्योंकि वो गैस स्टेट है तो वो लूजली पैक होंगे। ठीक है, थर्ड नंबर देखते हैं हम कि किस तरह से मटेरियल को क्लासीफाई कर सकते हैं। तो थर्ड है उसकी रफनेस देख के। रफनेस मतलब उसका उबड़ खाबड़, थोड़ा ये धुंधला सा, फीका सा रफनेस उसको बोलेंगे, ठीक है? कि जो भी मटेरियल है can be rough और स्मूथ, ठीक है? हमारे पास कुछ भी मटेरियल है उसको कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं हम? या तो उसकी रफनेस देखेंगे कि कितना उबड़ खाबड़ है, या तो हम उसकी स्मूथनेस देखेंगे कि कितना वो चिकना है, ठीक है? Roughness and smoothness of the material can be felt by touching it. तो इसको हम कैसे मेजर कर सकते हैं? टच करके कि कितना वो चिकना है या कितना वो खुरदुरा है, ठीक है? जैसे कि एग्जांपल देखते हैं यहाँ पे सैंड पेपर। सैंड पेपर आपने देखा होगा, सैंड पेपर, वुड, लकड़ी, रॉक्स जो चट्टान होती है, बार्क ऑफ ट्री, पेड़ की जो छाल होती है, आर रफ मटेरियल्स। ये क्या होते हैं? रफ होते हैं। इन पे आप हाथ लगाओगे तो ये खुरदुरी सतह के मटेरियल्स होते हैं। वाइल ए फ्लावर पेटल्स, जो फ्लावर की जो पंखुड़ियां होती हैं या ग्लास शीट जो होती है, ग्लास की शीट को आप हाथ लगाओगे या फ्लावर की जो पंखुड़ियों को हाथ लगाओगे तो वो स्मूथ सरफेस होती है, ठीक है। जैसे बटरफ्लाई के पंख आपने देखे होंगे, बिल्कुल स्मूथ होते हैं। तो ये रफनेस या स्मूथनेस हम देख सकते हैं बाय टचिंग, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी होती है हार्डनेस, कि कोई भी मटेरियल है हमारे पास कितना सख्त है या कितना सॉफ्ट है। Hardness is another property of a material on basis of which material are classified. उसके बेसिस पे हम मटेरियल को क्लासीफाई कर सकते हैं। The ability of material being scratched as known as its hardness. मतलब कोई चीज हमने सॉफ्ट ले ली, जैसे इस बुक में बताया था कि एक हमने नील ले ली, ठीक है, कील ले ली और एक ले लिया क्रेयॉन कलर, ठीक है, उसको हम रगड़ के देखेंगे तो जो जल्दी टूट जाएगा तो वो क्या होगा, ज्यादा हार्ड नहीं होगा, और जो जल्दी टूटेगा नहीं जिसके कारण स्क्रैचेस आ जाएंगे वो क्या हो गया, हार्ड पार्टिकल्स हो गया, ठीक है। When a surface of a two different material, कोई भी किसी भी चीज की सरफेस है, are rubbed against each other, एक दूसरे से हम रगड़ते हैं उसको, तो सरफेस विच स्क्रैच, जो स्क्रैच कर रही है वो क्या होगी, हार्ड होगी, और जो टूट मतलब स्क्रैच करते करते टूट गई तो वो उस मटेरियल को बोलेंगे हम सॉफ्ट मटेरियल, ठीक है। The surface which is get scratch is said to be soft as compare to the scratching surface. जैसे कील है, कील को हम स्क्रैच करेंगे तो उससे क्या होता है, स्क्रैच के निशान पड़ जाते हैं, ठीक है, और वो टूटती नहीं है, तो वो क्या हो गया, हार्ड पार्टिकल हो गया। तो थर्ड फिफ्थ देखते हैं हम उसकी सॉल्युबिलिटी, कि किसी भी मटेरियल या सब्सटेंस की घुलनशीलता कितनी है, कितना वो घुल सकता है, ठीक है। Many substance are soluble in water, ठीक है, बहुत सारे जो पदार्थ होते हैं वो पानी में घुल जाते हैं, whereas others are not, कुछ घुल जाते हैं कुछ नहीं घुलते हैं। तो basis on their solubility material can be soluble इनसॉल्युबल, मिसिबल और मिसिबल, ठीक है। तो उसको क्लासिफाई करने के लिए हम क्या देखते हैं कि कितने सॉल्युबिलिटी को, मटेरियल की सॉल्युबिलिटी देखने के लिए कि कितना सॉल्युबल है, कि कितना वो घुलता है, या कितना इनसॉल्युबल है, कितना नहीं घुल रहा है, या मिसिबल है कि थोड़ा घुल रहा है थोड़ा नहीं घुल रहा, या इमिसिबल है कि बिल्कुल ही नहीं घुल रहा, ठीक है। जैसे कि हम देखते हैं the solid materials that dissolve in water are said to be soluble materials, ठीक है। कुछ सॉलिड मटेरियल्स होते हैं जो कि पानी में घुल जा रहे हैं, उनको हम सॉल्युबल मटेरियल्स बोलेंगे। And those which do not dissolve in water, जो कि पानी में नहीं घुल रहे हैं, उनको हम इनसॉल्युबल बोलेंगे, ठीक है। जो घुल रहे हैं उनको सॉल्युबल मटेरियल बोल रहे हैं, और जो मटेरियल नहीं घुल रहे हैं उनको हम इनसॉल्युबल बोल रहे हैं material. For example common salt, नमक को आप पानी में घोलोगे तो वो क्या होगा, घुल जाएगा, तो उसको सॉल्युबल मटेरियल बोलेंगे। अगर आप रेत को, sand is insoluble in water, water, आप एक गिलास लेते हो उसमें रेत डालते हो और एक गिलास में नमक डालते हो, तो नमक वाला तो घुल जाएगा पानी में, तो वो क्या हुआ, सॉल्युबल मटेरियल हुआ। और जो नहीं घुलेगा, रेत पानी में नहीं घुलती, तो वो क्या हो गई, इनसॉल्युबल इन वाटर। और लिक्विड की बात करें कि liquids that mix with each other are called miscible liquid, ठीक है। जो लिक्विड में लिक्विड डाल दें, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल है दूध, ठीक है, दूध वाला आता है वो दूध में पानी डाल दे या पानी में दूध डाल दे तो हम उसको अलग नहीं कर सकते, तो उसको क्या बोलेंगे, miscible liquids. Liquids that mix with each other, ठीक है। दो लिक्विड्स हैं जो कि आपस में मिक्स हो जा रहे हैं, उनको हम मिसिबल लिक्विड बोलेंगे। For example water and milk are miscible. जैसे पानी, दूध में पानी डालो या पानी में दूध डालो तो वो मिसिबल लिक्विड है, एक दूसरे में मिक्स हो जाते हैं, ठीक है। For sorry, liquids that do not mix with each other are immiscible liquid. और इमिसिबल लिक्विड किसको बोलते हैं, जिसमें दो लिक्विड्स हैं वो आपस में नहीं घुलते। जैसे कि पानी में हम अगर ऑयल को ऐड करें तो ऑयल की सरफेस बन जाती है ऊपर गिलास में या किसी भी बर्तन में ले रहे हो, और वाटर वो अलग ही दिखता है, ठीक है। तो उस लिक्विड को क्या बोलेंगे, इनमिसिबल लिक्विड, जो कि दो लिक्विड हैं वो आपस में नहीं घुलते, उनको हम इमिसिबल लिक्विड बोलते हैं। Some gases also dissolve in water. कुछ गैसेस जो होती हैं वो पानी में घुलनशील होती हैं, जैसे कि oxygen and carbon dioxide dissolve in water. जो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड है वो पानी में घुल जाती है। जैसे कि ऑक्सीजन जो आ, ये जीव होते हैं, जो पानी में रहने वाले जीव होते हैं जैसे मछलियाँ, तो ये क्या करते हैं, घुली हुई ऑक्सीजन को लेते हैं, ठीक है। इनके पास गिल्स होती हैं जो कि घुली हुई ऑक्सीजन को लेके जीवित रहते हैं, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड भी डिजोल्व इन वाटर होती है। Oxygen dissolve in water is essential for aquatic life. Aquatic life मतलब जैसे जो पानी में रहने वाले जीव होते हैं, जिनको बोलते हैं जो एक्वेटिक लाइफ जीते हैं, वो कैसे लेते हैं ऑक्सीजन? हम लोग तो पानी से बाहर रहते हैं तो हम लोग तो गैस के फॉर्म में लेते हैं ऑक्सीजन को, और जो पानी में रहते हैं जीव वो कैसे लेंगे?
डिजॉल्व ऑक्सीजन लेंगे, ठीक है? सॉफ्ट ड्रिंक्स आप लोग पीते हो, कोल्ड ड्रिंक पीते हो तो वो उसमें क्या होता है? डिजॉल्व कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ठीक है? Some gases like nitrogen methane etcetera do not dissolve in water दूसरी जो गैसेज गैसेज है, जैसे नाइट्रोजन है मीथेन है, जो कि पानी में नहीं घुल सकती, ठीक है? ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड पानी में घुलनशील होती हैं, ठीक है? ये थी सिक्स प्रॉपर्टीज़ आज पढ़ते हैं। नेक्स्ट हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। Okay thank you.